Good morning everyone, welcome to A&M CIVIL और नमस्कार सभी लोगों को। कैसे हो सब लोग? गुड मॉर्निंग नीतू जी, एक बार बताइए मुझे कैसे हो सब लोग और ऑडियो वीडियो सही है कि नहीं, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो जल्दी से। क्लास का लिंक शेयर कर दीजिए जल्दी से अपने अपने दोस्तों के साथ। सब लोग अपने दोस्तों को बुलाइए, ज्वाइन करवाओ जल्दी से भाई। शुरू करेंगे फिर क्लास को। एक बार जल्दी से बताओ सब चीज़ें सही है, ऑडियो वीडियो सब सही है? जल्दी आइए भाई। ओके, थम्स अप आ चुका है तो शुरू करते हैं फिर क्लास को। जल्दी से एक बार अपने अपने दोस्तों के साथ शेयर करो भाई लिंक को, जल्दी से बुलाओ सब लोगों को। चलिए शुरू करते हैं। आज हम देखने वाले हैं टिम्बर का जो बेसिकली डिफेक्ट्स के बारे में हम पढ़ रहे थे। फंजाई के बेसिस पे डिफेक्ट्स जो हैं हमारे पास वो देखेंगे अभी हम, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। ओके, तो फंगस या फंजाई बेसिकली जिसको हम फफूंदी कहते हैं, फफूंदी लग जाना, तो उसकी वजह से हमारे पास टिम्बर के अंदर क्या क्या डिफेक्ट्स आते हैं ये देखेंगे हम आज, ठीक है। तो फंगस होता क्या है पहले वो देख लेते हैं। Fungi is a microscopic microscopic plant that feeds over the timber section thereby causes its decay. Fungi हमारा ऐसा माइक्रोस्कोपिक प्लांट है जो कि लकड़ी के ऊपर, मतलब लकड़ी को खाता है बेसिकली, और इट कॉजेज इट्स डिके, लकड़ी को गला देता है, ठीक है। लकड़ी के ऊपर आपका होता है बेसिकली ये फफूंदी लग जाना, जिसको हम कहते हैं सफेद सफेद रंग की फफूंदी लग जाती है, फंजाई जो होता है। अब ये क्या करता है, हमारी लकड़ी को गला देता है, डिके कर देता है इसकी, ठीक है ना। लकड़ी गल जाती है अगर उसके ऊपर फफूंदी लग जाती है, खराब हो जाती है। तो ये आपको देखने को मिल रहा होगा कुछ इस तरीके से लकड़ी जो है हमारी खराब हो जाती है। और attack of fungi over the timber section takes place only if the moisture content is more than twenty percent. Moisture content जब हमारा बीस परसेंट से लगभग ज़्यादा होता है तभी फंगस का अटैक जो है हमारे लकड़ी के ऊपर होता है। And when there is presence of air and warmth around the timber section, ठीक है। मतलब फंगस को बेसिकली पैदा होने के लिए या उगने के लिए या एग्जिस्ट करने के लिए दो तीन कंडीशन है हमारे यहाँ पे। क्या क्या कंडीशन हो गई? एक तो मॉइस्चर कंटेंट 20% से ज़्यादा होना चाहिए, पानी की क्वांटिटी 20% से ज़्यादा होनी चाहिए। भाई 12% लगभग हम छोड़ते हैं टिम्बर के अंदर, ठीक है ना, और 20% से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। अगर 20% से ज़्यादा हो गया तो फंगस उग जाएगा। लेकिन सिर्फ मॉइस्चर नहीं, इसके साथ साथ आपकी हवा और वार्मथ, हवा भी होनी चाहिए और वार्मथ का मतलब गर्माइश, ठीक है, गर्माइश भी होनी चाहिए, ठीक है। तो गर्म शुष्क वातावरण जिसको कहते हैं आमतौर पे, ठीक है, गर्माइश जो होती है वो चाहिए, हवा चाहिए और पानी चाहिए। ये तीनों चीजें अगर मिल जाती हैं तो ये सबसे बेस्ट कंडीशन होती है किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रो करवाने के लिए। और फंगस के लिए भी सबसे बेस्ट कंडीशन यही है, मॉइस्चर कंटेंट 20%, हवा मिल गई और थोड़ी सी गर्मी मिल गई अराउंड दी टिम्बर सेक्शन, तो बहुत अच्छे से ग्रो कर जाएगा। Good morning Vicky, good morning Yogesh ji. PDF कहाँ है? पीडीएफ आपके टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी भाई, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम चैनल का, ज्वाइन कर लीजिए, उसके अंदर पीडीएफ अपलोड हो जाती है, तो वहां से आप लोग ले सकते हो, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, अब हमने देखा कि फंगस या फंगस या फंजाई एक ही चीज है। फंगस आपका सिंगुलर फॉर्म है, फंजाई उसी की प्लूरल फॉर्म को कहते हैं। अब फंजाई की वजह से कौन कौन से डिफेक्ट्स हो सकते हैं टिम्बर के अंदर वो देख लेते हैं। देखिए blue stain, brown brown rot, sap stain, wet rot, dry rot, white rot, heart rot, ये बहुत सारे तरह के हमारे पास डिफेक्ट्स हैं जो कि फंगस जो है फंजाई कॉज कर सकता है हमारे टिम्बर के अंदर। एक एक करके देखते हैं इनको कि होते कैसे हैं ये। सबसे पहला डिफेक्ट है हमारे पास blue stain. Blue stain, stain का मतलब क्या होता है? दाग या धब्बे, ठीक है ना। स्टेन का मतलब क्या होता है? दाग या धब्बे, और ब्लू कलर के होंगे तो ब्लू स्टेन हो जाएगा। अब होता क्यों है ये हमारे पास देखते हैं। Certain type of fungi which feeds over the sapwood, ऐसे फंजाई जो कि सैपवुड को खाते हैं, ठीक है ना, जो सैपवुड पे एग्जिस्ट करते हैं, due to which it assumes bluish colour, जो उन फंजाई की वजह से हमारी लकड़ी का कलर कलर कैसा हो जाता है, सैपवुड का कैसा कलर हो जाता है, ब्लूइश, ठीक है, लगभग नीले रंग की हो जाती है, तो it is called as blue stain. Good morning, good morning Pankaj ji, good morning Sultan, ठीक है। तो ये आपके पास यहाँ पे ब्लू स्टेन ऐसे नजर आ रहे होंगे, ये देखिए आप, लकड़ी के अंदर ऐसे नीले रंग के धब्बे जो है वो नजर आते हैं, इनको ब्लू स्टेन कहा जाता है, ठीक है भाई। क्यों होता है ये? ऐसे फंगस की वजह से, ऐसे फंजाई की वजह से जो कि सैपवुड के ऊपर एग्जिस्ट करते हैं और सैपवुड को क्या कर देते हैं, नीले रंग का कर देते हैं। <clears throat> तो ब्लू स्टेन हमारे पास जो एक डिफेक्ट था वो हमने देखा। नेक्स्ट जो डिफेक्ट है हमारे पास लकड़ी के अंदर वो है सैप स्टेन। सैप स्टेन होता क्या है बेसिकली, देखिए अब ये सारे के सारे डिफेक्ट्स जो है हमारे ये फंगस की वजह से ही आएंगे। कोई फंजाई किसी चीज पे एग्जिस्ट करता है, कोई किसी दूसरी चीज को खाता है। कलर इंड्यूस करने के अलग अलग तरीके हैं इनके, अलग अलग कलर्स जो है इंड्यूस करते हैं हमारे टिम्बर के अंदर। अब certain fungi do not decay the timber completely, कुछ टिम कुछ फंगस जो होते हैं वो हमारी लकड़ी को पूरी तरह नहीं गलाते, ठीक है। Good morning, good morning Sheetal.
ठीक है, तो कुछ फंगस या फंजाई जो होते हैं हमारी लकड़ी को पूरी तरह से गलाते नहीं है, डीके नहीं करते उसकी, लेकिन they feed on cell contents of sapwood, sapwood के सेल कंटेंट्स पे डिपेंड करते हैं, उनको खाते हैं basically. So timber loses its colour, अपना कलर जो है छोड़ देता है टिम्बर, मतलब खुद का कलर जो कलर जो होता है इसका वो भद्दा पड़ जाएगा बेसिकली यहाँ पे आपका, और अपना रंग छोड़ देता है लकड़ी हमारी। Generally occurs when moisture content goes beyond 25%, आमतौर पे तब होता है जब हमारे पास वाटर कंटेंट जो होता है 25% से ज्यादा चला जाता है। ठीक है, देखो काफी डिफेक्ट्स हमारे यहाँ पे ना मॉइस्चर कंटेंट पे डिपेंडेंट होते हैं कि मॉइस्चर कंटेंट देखो हमने पहला भी देखा तो 20% फंगस की ग्रोथ ही कब कब होती है, जब 20% से ज्यादा हो जाता है वाटर कंटेंट, और 20% से ज्यादा ग्रोथ हो जाएगी तो आपके पास फंगस के लिए ग्रो करने का सबसे बेस्ट एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाता है। फंगस फंगस के लिए आपके पास, हाँ ठीक है, तो इसके अंदर बेसिकली क्या होता है कि फंगस ग्रो कर जाएगा और फंगस ग्रो करने के लिए एनवायरनमेंट मिल गया। अब अलग अलग तरह के फंगस अलग अलग कंडीशन में ग्रो करते हैं, ठीक है, अलग अलग कंडीशन में ग्रो करते हैं। तो सैप स्टेन के लिए जो होता है ये ऐसे फंगस होते हैं जो कंप्लीटली डिके नहीं करते, लकड़ी को पूरा अच्छी पूरी तरह से गलाते नहीं है, लेकिन they depend on the cell contents of sapwood. Sapwood के अंदर जो सेल कंटेंट्स है, मतलब इसकी सेल वॉल होती है जिससे ये बनी होती है, उसको खाते हैं ये, ठीक है ना। और टिम्बर हमारा कलर जो है वो खो देता है अपना, और मॉइस्चर कंटेंट 25% से ज्यादा होता है आमतौर पे तब देखने को मिलता है, ठीक है। ये आपका, हाँ जी बिल्कुल, कलर आपका ये इस तरह से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है भाई। अब यहाँ पे आपकी जो टिम्बर है उसने क्या किया, यहाँ पे अपना कलर जो है गवा दिया, खो दिया, जो एक्चुअल इसका कलर होना चाहिए था वो नहीं होगा। थम्स अप करते चलो भाई अगर समझ में आ रहा है तो। नेक्स्ट डिफेक्ट है हमारे पास ब्राउन रोट। ब्राउन रोट का डिफेक्ट क्या होता है, इसको सेल्यूलोज की वजह से होता है ये आमतौर पे, ठीक है। सेल्यूलोज रोट का मतलब क्या होता है, अब काफी सारे ना रोट पढ़ेंगे हम यहाँ पे, मतलब brown rot, white rot, dry rot, wet rot, ये सब पढ़ेंगे। तो रोट का मतलब क्या होता है, rot means decay, good, rot means decay और डिसीज ऑफ टिम्बर, ठीक है। रोट का मतलब होता है गलना, लकड़ी का गलना या फिर लकड़ी की बीमारी। रोट का मतलब अब ये याद रख लेना अब अच्छे से, ठीक है, हाँ जी। तो रोट का मतलब होता है डीके या फिर टिम्बर की बीमारी। अब certain type of fungi which feeds over the cellulose of timber, जो कि सेल्यूलोज के ऊपर, टिम्बर सेक्शन के सेल्यूलोज के ऊपर डिपेंड करते हैं, due to which it assumes brown colour. Cellulose क्या होता है आमतौर पे, सेल्यूलोज हमारे टिम्बर की सेल वॉल्स के अंदर एग्जिस्ट करता है, ठीक है। जिस जो ये टिम्बर के जो सेल्स बने होते हैं, लकड़ी की जो सेल्स होते हैं, जैसे हमारे शरीर में भी सेल्स होते हैं तो ऐसे ही लकड़ी के अंदर भी सेल्स होते हैं, इनकी दीवारें, इनकी सेल वॉल्स बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है सेल्यूलोज।
ठीक है ना। सेल्यूलोज हमारी लकड़ी को क्या देता है, स्ट्रेंथ देता है, स्ट्रेंथ देता है और स्टिफनेस देता है, स्ट्रेंथ ऑफ, स्ट्रेंथ और स्टिफनेस देता है। और ये इसको सीधा रखने के लिए, सीधा खड़ा रखने के लिए रिस्पॉन्सिबल रहता है सेल्यूलोज। तो ऐसा फंजाई जो कि हमारे टिम्बर के अंदर सेल्यूलोज को खाता है और इसको खाने के बाद कैसा कलर कर देता है हमारे टिम्बर का, ब्राउन कलर। तो ये देखिए आप, ब्राउन कलर इस तरह से आपको, और इस तरीके से आपको जो ब्राउन रोट है वो देखने को मिलेगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है व्हाइट रोट। अब व्हाइट रोट क्या होता है भाई? रोट का मतलब अभी बताया था मैंने, रोट का मतलब क्या हो गया, डिसीज या फिर हमारी डिके, ठीक है ना। या तो टिम्बर का डिके हो रहा है, गलना सड़ना मतलब गल रही है लकड़ी, या फिर उसके अंदर कोई बीमारी है, डिसीज है, उसको रोट कहा जाता है। अब ये व्हाइट कलर का होगा तो इसको व्हाइट रोट नाम दे दिया। It is opposite of brown rot. Brown rot के उल्टा होता है ये। In this certain type of fungi attack the lignin of wood. इसमें लिग्निन हो गया, सेल्यूलोज हो गया, ये भाई सेल स्ट्रक्चर के पार्ट हैं, ठीक है, जिससे हमारा लकड़ी, जो हमारी लकड़ी के जो सेल्स वगैरह हैं वो बनते हैं। तो ये भी सेल वॉल के अंदर ही पाया जाता है। तो यहाँ पे भी हमारा लिग्निन भी सेम आपका सेल वॉल के अंदर पाया जाता है और सेल वॉल की कंस्ट्रक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ये भी स्ट्रेंथ और स्टिफनेस देता है, ये भी सेम चीज, लगभग सेम काम रहता है इसका भी। और wood attains the appearance of white mass consisting of cellulose compounds. देखिए यहाँ पे क्या होता है, ये लिग्निन को अटैक करता है। जो फंगस होता है वो हमारी टिम्बर के अंदर प्रेजेंट जो लिग्निन है, सेल स्ट्रक्चर के अंदर प्रेजेंट है, ज्यादा हमें सिरदर्दी नहीं लेनी, इनके सेल स्ट्रक्चर बायो नहीं पढ़नी हमें। तो यहाँ पर लिग्निन के ऊपर अटैक करता है और सफेद रंग कर देता है हमारी लकड़ी का। और सफेद रंग जो होता है इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, सेल्यूलोज, सेल्यूलोज बना देता है ये, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, लिग्निन को खा रहा है और सेल्यूलोज बना रहा है। पिछले में क्या हो रहा था, ब्राउन रोट के अंदर सेल्यूलोज को खा रहा था और ब्राउन कलर कर रहा था। और दिखता कैसा है ये देखिए आप, ये देखिए सफेद रंग हो गया ना लकड़ी का पूरा एकदम। तो इस तरह का जो डिफेक्ट होता है इसको कहा जाता है व्हाइट रोट। ये होती है हमारे पास व्हाइट रोट। नेक्स्ट हमारे पास है जो डिफेक्ट, वो है हार्ट रोट। फंजाई की वजह से जो डिफेक्ट है नेक्स्ट हमारा, उसको कहते हैं हार्ट रोट। हार्ट रोट अब क्या होगा, हार्ट वुड को ये अफेक्ट करेगा, इसलिए इसका नाम क्या रखा है, heart rot. If branch of a tree falls Branch of a tree falls out due to any reason exposing the heartwood to external agencies. अगर मान लीजिए लकड़ी वकड़ी पेड़ की जो टहनियाँ है वह मान लीजिए वो टूट जाती हैं, और वो टूट गई और टूटने किसी भी कारण से टूट जाती हैं, बहुत ज़्यादा तेज हवा चली, तूफान आया, या कोई बच्चा लटक गया उसके लटकने से टूट गई, कुछ भी कारण हो सकता है जिसकी वजह से हमारी एक टहनी जो है वो टूट गई। अब वो टहनी टूट गई तो अब क्या हो गया, अब हमारी लकड़ी की, पेड़ की जो हार्टवुड है वो एक्सपोज हो गई, ठीक है, एक्सटर्नल एटमॉस्फेयर के उससे एक्सपोज हो गई अब वो एक्सटर्नल एजेंसीज के लिए, there by causing its decay. अब वो क्या हो जाएगी, एक्सटर्नल एजेंसीज से एक्सपोज होगी तो उसको गला देगी वो, ठीक है, डिके कर देगी उसको by the action of fungi resulting in the defect called as heart rot. मतलब मान लीजिए ये हमारे पास एक पेड़ था, ये इसकी टहनियाँ थी, ठीक है, आप मान लीजिए अभी सावन का महीना चल रहा था, आपने झूला लगा दिया इधर और ये टहनी हो गई, यहाँ से टह बोल गई, ये टूट गई। अब टूट गई तो अब ये यहाँ पे आपके पास जो लकड़ी है, अब जो टहनी बची है वो सिर्फ इतनी बची, तो अब ये टहनी इतनी बची थी तो अब आपके एटमॉस्फेयर से एक्सपोज हो गई है। अब एटमॉस्फेयर से एक्सपोज हो गई तो यहाँ पे जो हार्टवुड था, ठीक है, हार्टवुड कौन सा होता है, अंदर की तरफ होता है ना, यहाँ पे पिथ के आसपास वाली लकड़ी, तो ये जो आपके पास ये जो लकड़ी थी ये भी क्या हो गई आपकी, एनवायरनमेंट से एक्सपोज हो गई। अब एक्सपोज हो गई तो भाई अब ये क्या करेगा, एनवायरनमेंट एजेंसीज इसके ऊपर काम करेंगी, फंगस फंगस ग्रो कर जाएगी, तो वो क्या करेगी, इस हार्टवुड को गला देगी, ठीक है ना, इस हार्टवुड को ये अंदर से बिल्कुल सेंट्रल पार्ट जो होता है लकड़ी का उसको गला देती है, इसी को कहा जाता है हार्ट रोट, मतलब लकड़ी के दिल का जल जाना, जलना मतलब गल जाना, सॉरी जलना नहीं। Tree becomes weak and gives hollow sound when struck with hammer, और ट्री हमारा बहुत कमज़ोर बन जाता है और मान लीजिए आप लकड़ी को उससे हथौड़े से मान लीजिए टच करते हो या हैमर से स्ट्रक करते हो, स्ट्राइक करते हो, तो आपको एकदम खोखले लकड़ी जैसी आवाज़ आएगी, ठीक है, खोखले खोखली आवाज़ आएगी, होलो साउंड आपको नजर आएगी। दिखता कैसा है पहले ये देख लीजिए, देखा भी होगा किसी किसी ने। ये देखिए भाई, लकड़ी अंदर से खोखली हो गई ना, ये तो आप लोगों ने देखा भी हो शायद, बताइए देखा है किसी ने? बताओ भाई किस किस ने देखा है ऐसा डिफेक्ट? तो ये जो डिफेक्ट हो गया, इस डिफेक्ट में क्या हुआ है, ये जो हार्ट पोर्शन है, बीच वाला पोर्शन था लकड़ी का, ये सारा का सारा गल चुका है, और जब बाहर से आप हथौड़े से इस पे चोट मारोगे तो आपको एकदम खोखली आवाज आएगी। देखा हुआ है? बहुत बढ़िया, देखा है तो बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा, अदरवाइज जिसने नहीं देखा वो यहाँ पे देख सकता है। ये रियल ही ट्री का फोटो आपको दिखा रहे हैं। थोड़ा ये मेरे को बड़ा सही लगता है एक्चुअली ऑनलाइन एजुकेशन का, ऑनलाइन क्लासेस का एक बहुत सही फ़ायदा है कि आप यहाँ पे फ़ोटोज़ दिखा देते हो तो दिमाग में पिक्चर बन जाएगी, तो मेहनत कम करनी पड़ती है समझाने के लिए, अदरवाइज मुझे विजुअलाइज करवाना पड़ता।
इसको दीमक खा जाती है तब ऐसा होता है। <laughs> फंगस की वजह से होता है शीतल जी, ये दीमक खाने से ऐसा नहीं होता। दीमक खाने से कैसे होता है वो भी दिखाएंगे अभी। फंगस की वजह से होता है, वो टर्माइट्स होती हैं, अभी उसकी वजह से भी देखेंगे जो डिफेक्ट्स आएंगे। चलिए नेक्स्ट हमारे पास डिफेक्ट है ड्राई रोट। तो ड्राई रोट क्या होता है? अब रोट का मतलब ये डिफेक्ट पेड़ में आएगा या गिरे हुए ब्रांच में आएगा, किसी में भी आ सकता है विकी जी, पेड़ की टहनी में भी आ सकता है ये, जहां से हमने काट दिया ना वहां से खोखला हो गया तो हार्टवुड एक्सपोज होगी तो वो वहां से भी गल जाएगा, और जो लकड़ी काट के गिरा रखी है उसमें भी आ सकता है। इसी में मधुमक्खियां रहती हैं। देखा है फुल पहाड़ी एक कुल्हाड़ी लेने रोज ही जाते हैं लकड़ी काटने। अरे वाह, बहुत बढ़िया। हाँ जी बिल्कुल, लाइव में भी होता है। चलिए ड्राई रोट क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ड्राई रोट और वेट रोट ये दोनों इफेक्ट्स जो है काफी पूछे जाते हैं, अ, एग्जाम के अंदर। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ड्राई रोट और वेट रोट काफी इंपॉर्टेंट है। बाकी पहले वाले थोड़ा नॉलेज के लिए भी इंपॉर्टेंट थे और पूछ सकता है, वो भी ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यहाँ से ज्यादा क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, तो ये कै-, अ, होता कब है भाई? Certain fungi, uh, feed on the wood, during feeding they attack on the wood and convert it into dry powdered form. ठीक है, चूरा कर देते हैं बिल्कुल ये लकड़ी का, और मतलब ऐसे फंजाई जो अटैक करते हैं, ऐसे फंगस अटैक करते हैं जो हमारी लकड़ी के ऊपर, तो ये लकड़ी को चूरा मतलब पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। It occurs when there is not proper ventilation. ये पॉइंट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ये वाला इंपॉर्टेंट है पॉइंट, क्योंकि यहां से ही क्वेश्चन आता है, एमसीक्यू इधर से बनता है। आपसे ये पूछता है ड्राई रोट आपका कब एग्जिस्ट करता है, कब होता है? तो तब होता है जब हमारी वेंटिलेशन अच्छे से ना दी गई हो या फिर सनलाइट की एब्सेंस हो, एब्सेंस ऑफ सनलाइट आपकी, या फिर आपका, अ, प्रॉपर वेंटिलेशन ना की गई हो, जैसे कि आपके बेसमेंट हो गया, रूम्स हो गए, यहाँ पे आप एक किचन भी ऐड कर लीजिए, किचन के अंदर भी आपको देखने को मिल सकता है ये डिफेक्ट। ठीक है, तो किचन के अंदर भी प्रॉपर सनलाइट वगैरह कई, अ, लोगों के घरों में नहीं होती, जो बीच के घर होते हैं, मतलब कॉर्नर के घर जो होंगे उसमें सनलाइट की प्रेजेंस, अ, या वेंटिलेशन जो है वो काफ़ी हद तक बेहतर होती है जो कि बीच वाले घर होते हैं उनके मुकाबले में। तो प्रॉपर वेंटिलेशन और सनलाइट, सनलाइट की कमी, इसकी वजह से जो डिफेक्ट होगा उसको कहते हैं dry rot. Occurs mostly in unseasoned softwoods and sapwoods. आमतौर पे उन्हीं में होता है जो कि सीजन, अच्छे से सीजन नहीं किए गए लकड़ी हमारी, ठीक है, अच्छे से सुखाई गई नहीं है, मतलब सुखाई नहीं है अच्छे से हमने। और also caused by charring, painting and tarring the unseasoned wood. ठीक है, अनसीजन्ड वुड को अगर मैं क्या कर दूं, टार, टारिंग कर दूं, पेंट कर दूं या फिर चारिंग कर दिया जाए, तो इनकी वजह से भी उसके अंदर ड्राई रोट हो सकता है। मतलब मान लीजिए आपने अनसीजन वुड का मतलब गीला था, वो गीली लकड़ी के ऊपर ही आपने पेंट कर दिया, तो अंदर से क्या हो जाएगी, गल जाएगी ना वो, तो वो आपका क्या हो जाएगा, ड्राई रोट।
ठीक है, तो सेम चारिंग, टारिंग या फिर पेंटिंग अगर मैं अनसीजन्ड लकड़ी के ऊपर कर देता हूँ तो तब भी मुझे ड्राई रोट की जो डिफेक्ट है वो देखने को मिल जाएगी। May be prevented by using well seasoned timber free from sap. ठीक है, प्रिवेंट किया जा सकता है वेल सीजन टिम्बर यूज करके जो कि अनसीजन्ड लकड़ी से बना होता है। ठीक है, अनसीजन्ड वुड हो, मतलब सॉरी सीजन्ड वुड से बना हो और सैप जिसके अंदर ना हो। सैप, अब सीजन का मतलब ही क्या है, एक तो पानी हटाना या फिर सैप हटाना। सैप हट गया, पानी हटा दिया, वेल सीजन हो गया, तो भाई इससे बढ़िया लकड़ी है ही नहीं, तो डिफेक्ट भी बहुत कम आएंगे। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं वेल सीजन करके, सीजनिंग अच्छे तरीके से कर दी। या फिर नेक्स्ट है हमारे पास affected part should be removed and remaining unaffected part should be painted using copper sulphate. अब जिस लकड़ी को मान लीजिए जो जितनी लकड़ी गल गई सो गल गई, उसको क्या कर दीजिए, काट के हटा दो वहां से। ठीक है, जितनी लकड़ी गल गई है उसको काट के हटा दीजिए वहां से। मतलब मान लीजिए आपके पास ये कोई लकड़ी थी, अब ये लकड़ी आपकी इतनी जो है गल चुकी है, ठीक है, अब इसको क्या करो, यहां से काटो और ये वाली लकड़ी हटा दीजिए, और जो आपके पास ठीक है लकड़ी इसको क्या करिए आप पेंट कर दीजिए, इसको पेंट कर दीजिए आप कॉपर सल्फेट के द्वारा। तो आप पेंट कर दोगे तो ये आपकी बची रह जाएगी, ड्राई रोट का अटैक नहीं होगा इसके ऊपर। मतलब इसकी प्रिवेंशन अगर करनी है तो कॉपर सल्फेट की पेंटिंग कर दीजिए और अफेक्टेड पार्ट को हटा दीजिए। दिखता कैसा है ये देख लीजिए, देखिए भी होंगे आपने, ये इस तरीके से बिल्कुल ये चूरे में कन्वर्ट हो जाती है धीरे धीरे आपकी लकड़ी। ठीक है, टूटनी चालू हो गई है और ये फिर पाउडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है, तो इसको कहा जाता है ड्राई रोट। ठीक है, ड्राई रोट कहा जाता है इसको। आपको ये वाली पॉइंट इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि पा, पाया मतलब मिलता कहाँ जाता है, पाया कहाँ जाता है, और सनलाइट और प्रॉपर वेंटिलेशन जहाँ पे ना हो वहाँ पे, उस कारण मतलब बेसिकली हमें क्या होते हैं इनके प्रेजेंस के, reason of their presence. Next है हमारे पास ये ड्राई रोट में बताओ भी एक बार, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? ड्राई रोट क्या होता है समझ में आया, और कहाँ पे मिलता है और क्यों होता है? किचन, बाथरूम, बेसमेंट, इन सब जगह पे हम देख सकते हैं, और सनलाइट ना हो जहाँ पे और प्रॉपर वेंटिलेशन ना हो जहाँ पे, वहां पे इसके होने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। बताओ भी एक बार, ड्राई रोट क्लियर हुआ? चलिए बहुत अच्छे। और सिमिलरली वेट रोट भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके चलिए, certain certain type of fungi carries out chemical decomposition. कुछ फंजाई आपके टिम्बर का केमिकल डिकम्पोजिशन कैरी करते हैं। हाँ जी अभिजीत जी बिल्कुल लेंगे अभी पेंट्स वगैरह, पेंट्स, वार्निशेज, ये सब भी अभी बचा हुआ है। ठीक है, तो ये सब भी कवर करेंगे हम।
चलिए due to this timber gets, अब केमिकल डिकम्पोजिशन टिम्बर का हो जाएगा। केमिकल डिकम्पोजिशन की वजह से क्या होगा यहाँ पे, due to this timber gets converted in converted into greyish brown powder, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे टिम्बर जो है ग्रेइश ब्राउन पाउडर में कन्वर्ट हो जाता है। और कब होता है आमतौर पे, जब ऑल्टरनेट वेटिंग एंड ड्राइंग, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ये पॉइंट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हमें कब देखने को मिलता है ये, जब alternate wetting and drying of timber की जाए। ऑल्टरनेट वेटिंग एंड ड्राइंग का मतलब क्या है, एक बार लकड़ी गीली हो रही है, एक बार लकड़ी सूख रही है, एक बार लकड़ी गीली हो रही है, एक बार सूख रही है, तो गीला सूखा गीला सूखा, अगर इस तरीके से ऑल्टरनेट वेटिंग एंड ड्राइंग अगर होती है लकड़ी के अंदर, उस समय हमें जो डिफेक्ट मिलता है, लकड़ी जो गलती है उसकी वजह से, वो कौन सा डिफेक्ट होता है, वेट रोट, ठीक है। वेट आप यहां से नाम से ही समझ सकते हो, वेट रोट का मतलब वेट होने की वजह से, मतलब वेट हो रही है फिर ड्राई हो रही है, वेट ड्राई वेट ड्राई, ये इस बेसिकली फिनोमिना की वजह से हमारी लकड़ी के अंदर ग्रेइश ब्राउन पाउडर में कन्वर्ट हो जाते हैं और डिफेक्ट को कहते हैं वेट रोट, ठीक है। और एग्जाम्पल हमारे पास क्या हो जाएगा, unseasoned timber expose to rain. अगर मैं अनसीजन्ड टिम्बर को बारिश से एक्सपोज कर देता हूं एंड विंड, लाइक डोर्स हो गए, विंडोज हो गए, मतलब लकड़ी के दरवाजे या आपके पास uh, खिड़कियां हैं और वो हमने अनसीजन्ड वुड के बना दिए, अनसीजन्ड टिम्बर हमने वहां पे यूज कर लिया और वहां पे बारिश वारिश का पानी तो आएगा ही। अब बारिश के पानी में अब बारिश आई तो गीले हो गए, फिर थोड़ी देर बाद सूख गए, फिर मान लीजिए फिर अगले दिन फिर बारिश आ गई तो गीले हो गए, फिर सूख गए, गीला सूखा चलता रहेगा यही। तो उसकी वजह से उन लकड़ी या दरवाजे के अंदर, उन खिड़की या दरवाजे के अंदर जो डिफेक्ट हो सकता है वेट रोट, उसको अवॉइड नहीं कर पाएंगे हम। और अगर अवॉइड करना है तो क्या करना है, to prevent wet rot seasoned timber should be used for exterior work. बाहर जो हम लोग काम करते हैं एक्सटीरियर वर्क, मतलब आपका ऐसा काम जो कि एक्सपोज रहेगा रेन और विंड के, तो वहां पे आपको अनसीजन्ड वुड नहीं यूज करना है, अनसीजन्ड टिम्बर यूज नहीं करना, ठीक है। सीजन अच्छी क्वालिटी की लकड़ी इस्तेमाल करनी है, अच्छी क्वालिटी का मतलब सीजन्ड हो जो अच्छे से, फॉर एक्सटीरियर वर्क और अंडरग्राउंड वर्क, ठीक है। जो मतलब अंडरग्राउंड वगैरह बेसमेंट वगैरह आप बना रहे हो या ग्राउंड के नीचे कोई आपको वो पाइल वाइल पिलर विलर देना है, तो उस सब काम के लिए आप क्या करोगे, सीजन्ड लकड़ी का इस्तेमाल करोगे। And it should be covered by tar और paint for protection against moisture. और इसको प्रोटेक्शन के लिए आप क्या करोगे, टार या फिर पेंट से ढक दोगे, मतलब लकड़ी के ऊपर आप पेंट वेंट करोगे तब जाके कहीं इसको इस्तेमाल करोगे। इसलिए अगर आपको आपने देखा हो तो आपके खिड़की दरवाजों पे पेंट किया जाता है, ठीक है ना। तो वो पेंट सिर्फ सिर्फ और सिर्फ एस्थेटिक अपीयरेंस के लिए नहीं होता, मतलब दिखने में अच्छी लगे सिर्फ ये काम नहीं होता उस पेंट का, वो हमारी लकड़ी की लाइफ भी बढ़ाती है, ठीक है ना। तो टार लगा दीजिए, टार हम नहीं लगाते, ब्लैक कलर का हो जाती है लकड़ी, हम वो फिर दिखने में अच्छी नहीं लगती, इसलिए हम क्या करते हैं आमतौर पे पेंट कर देते हैं। तो पेंट करने से क्या हो गया, लकड़ी हमारे पास सेफ हो जाएगी। वेट रोट क्या होता है भाई, क्लियर?
बताओ, ड्राई और वेट रोट जो थे हमारे दोनों क्लियर हो गए ना, क्योंकि ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट डिफेक्ट्स थे हमारे फंगस की वजह से होने वाले। एक बार बताइए भाई, इसमें कोई डाउट तो नहीं? और देखिए, हाँ देखने में कैसा लगता है ये देख सकते हो आप, ये देखिए, ये आपने देखा होगा ये दरवाज़ा है आपका, और ये नीचे से देखिए यहाँ से गल गया है, नीचे से पूरा का पूरा दरवाज़ा गल चुका है। क्यों गल गया? क्योंकि यहाँ पे बारिश वारिश का पानी वानी, या हो सकता है बाथरूम का दरवाज़ा हो तो वहाँ पे भी क्या हो सकता है, ये बार बार गीला हो जाएगा और सूखेगा, तो गीला हो रहा है सूख रहा है, तो आपका इस तरीके से गली हुई आपने देखी होंगी लकड़ी, तो ये कैसा डिफेक्ट होता है, वेट रोट। चलिए क्लियर हो गया, बहुत बढ़िया भाई। तो फंगस या फंजाई की वजह से जो, जो डिफेक्ट्स थे वो हमने सारे पढ़ लिए भाई यहाँ पे, ड्राई रोट, वेट रोट, सारे हमने ब्राउन रोट, वाइट रोट, सारे हमने यहाँ पे देख लिए। लगभग लगभग जितने भी डिफेक्ट्स थे, सात आठ छः सात जो डिफेक्ट थे सारे के सारे फंगस की वजह से होने वाले पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट जो डिफेक्ट हो सकते हैं वो हो सकते हैं किसी इंसेक्ट की वजह से, ठीक है, किसी इंसेक्ट की वजह से कोई इंसेक्ट अटैक कर जाए, ठीक है, कोई इंसेक्ट हमारी लकड़ी के ऊपर अटैक कर जाए, जैसे कि बीटल्स हो गई, मरीन बोरर्स, टर्माइट्स, ठीक है ना, ये क्या है, इंसेक्ट्स हैं जो हमारी लकड़ी के ऊपर उसको खराब करने के लिए अटैक कर देते हैं। सबसे पहला देखते हैं बीटल्स। बीटल्स की वजह से क्या होते हैं, देखिए they are small insects, small insects होते हैं, छोटी छोटी सी आपकी चींटी जैसी होती है ये, मतलब चींटी जैसी क्या, अब कैसे समझाऊं आपको, अब मैं डायग्राम ला बनाना मतलब इस इनकी फोटो वोटो लेके आना भूल गया। इस तरीके से आपने देखा होगा, ठीक है, ये इस तरीके से आपके जो छोटे छोटे आपके जो बीटल्स वगैरह होते हैं, उन मक्खियाँ होती हैं एक तरह से ये, बट मक्खी नहीं होती, <laughs> उन्हीं की प्रजाति की मान लीजिए इनको। तो स्मॉल इंसेक्ट्स होते हैं जो कि हमारी लकड़ी के ऊपर एग्जिस्ट पैदा हो जाते हैं, अंडे दे देते हैं और वहीं पे ही पैदा हो जाते हैं ये। तो करते क्या है ये, they cause rapid decay of timber. Timber की बहुत बहुत जल्दी डीके कर देते हैं, मतलब टिम्बर को बहुत जल्दी खराब कर देते हैं, खा जाते हैं, डीके कर देते हैं, ठीक है। और they form pin hole size, pin holes of size about दो एम एम डायमीटर। जैसे सुई चुभो के हम लोग छेद कर देते हैं ना, लगभग दो मिलीमीटर के छेद ये ऐसे हमारी लकड़ी के ऊपर कर देते हैं। चींटी की भी फोटो लेके आया करें, हाँ चौखट में बिल्कुल देख सकते हो आप ऐसे। और attack sapwood of all species of hardwood, hardwood की सैपवुड में अटैक करते हैं, और हार्डवुड हम लोग आमतौर पे यूज करते हैं सारे हमारे फर्नीचर में या लकड़ी दरवाजे जो हम बना रहे हैं सब चीजें उसमें, चौखट में भी बिल्कुल, ठीक है। और tunnels are formed in all directions, ये क्या करते हैं, छोटी छोटी सुरंग बना देते हैं अंदर ही अंदर, ठीक है, लकड़ी के अंदर ही अंदर सुरंग बना देते हैं।
Convert timber into fine flour like powder, ठीक है, आटे की तरह, आटे के समान बारीक पाउडर में कन्वर्ट कर देते हैं लकड़ी को, अंदर ही अंदर खाती रहती हैं और पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करते रहते हैं। और they do not disturb the outer shell और कवर, बाहर के शेल को नहीं खाती है। बाहर से तो आपको सिर्फ ये छेद दिख रहे होंगे, बट बाहर आपको पाउडर फॉर्म में नहीं दिखेगा, अंदर ही अंदर ये बिल्कुल इसने क्या कर दिया, पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। और टिम्बर में, टिम्बर पीस में look good till it fails, मतलब फेल होने से पहले वो अच्छा दिखता रहेगा, ठीक है। देखिए ये आपके पास यहाँ पे इस तरह के छेद, ये आपकी ये पेंसिल इसलिए दिखाई हुई ताकि आपको साइज ऑफ होल जो है उसका अंदाजा लग जाए। तो पेंसिल की जो टिप है उसके बराबर का यहाँ पे होल किया हुआ है, तो बिल्कुल जैसे सुइयां चुभ होते हैं ना, बिल्कुल बारीक बारीक यहाँ पे होल्स जो है हमारी लकड़ी के अंदर ऐसे हो जाते हैं। आपने देखा होगा इस तरह का लकड़ी के अंदर होल्स को। तो ये बीटल्स हमारे लकड़ी के अंदर अटैक कर जाती हैं, उसकी वजह से होते हैं। यही होता है जो बताया था। हाँ जी, रीजन है दीमक। दीमक नहीं शीतल, दीमक बीटल्स की वजह से नहीं होती, दीमक होती है टर्माइट। तीसरा जो हमने इंसेक्ट देखा था ना टर्माइट्स, तो दीमक उसको कहते हैं। ये दीमक नहीं होती, उड़ती नहीं है सौरभ, उड़ती नहीं है, उड़ती नहीं है ये, ठीक है। यहीं पे पैदा होती हैं और यहीं पे मर जाती हैं। सैपवुड और हार्डवुड वाला देखिए, they attack sapwood of all species of hardwood. Hardwood की जितनी भी स्पीशीज है, मतलब हार्डवुड जितने भी तरह से, जितने भी तरीके के पेड़ों से हमें मिलती हैं, उन हार्डवुड से, उन हार्डवुड के अंदर जो सैपवुड होता है, ठीक है, ये जो बाहर सैप आपको मिलेगा हार्डवुड के अंदर, इसके ऊपर अटैक करती हैं ये, ठीक है, सैप के अंदर अटैक करती हैं ये। जितनी भी हार्डवुड की प्रजातियां हैं, ठीक है, जो हम इस्तेमाल करते हैं आमतौर पे, ठीक है, तो उन हार्डवुड के सभी तरह की स्पीशीज, मान लीजिए कोई भी पेड़ की लकड़ी उठा लीजिए आप, ठीक है, उन सभी लकड़ियों, टीक होगी, साल होगी, सब तरह ये हार्डवुड होते हैं और उनके सैपवुड पे अटैक करती है ये। खूब देखे हैं पर ये कीड़ा नहीं देख पाया। कीड़ा अभी दिखाते हैं यार, रुको जरा, अभी दिखाते हैं तुम्हें कीड़ा, कैसी बातें कर रहे हो। ये देखिए, ये देखो भाई, दिख रही है अब ये, देखिए भाई, ये इस तरह की, क्लियर।
चलिए कीड़ा भी देख लिया अब, तो अब देखते हैं हम आगे समझते हैं। और इस तरह से आपके बिल्कुल सुई की तरह जैसे चुभो के छेद किया हो किसी ने, वैसे नजर आते हैं। बताओ एक बार थम्स अप करके भाई, बीटल्स की वजह से होने वाले डिफेक्ट अगर समझ में आए हैं तो आगे बढ़े। फिर थम्स अप करते रहा करो बस अच्छे से, अगर समझ में आ रहा है तो थम्स अप कर दो, आगे बढ़ते हैं फिर। ये टोल टैक्स है यहाँ पे, हाँ तो मुझे भी थोड़ा पता लगे ना कि समझ में आ भी रहा है कि नहीं। दूसरे इंसेक्ट होते हैं मरीन बोरर्स, ठीक है, मरीन बोरर्स ये आमतौर पे हमें सॉल्टी वाटर में मिलते हैं, इसलिए इसका नाम भी कैसा है, मरीन बोरर्स, ठीक है। नमकीन पानी में हमें आमतौर पे देखने को मिलते हैं ये। और दे मेक होल्स और बोर टनल्स इन टिम्बर, छेद या फिर टनल्स बना देते हैं, सुरंग बना देते हैं टिम्बर के अंदर। जो डायमीटर कितना होता है, लगभग 25 एम एम का जो होल्स बनाते हैं, और 60 एम एम की लगभग लंबाई रहती है इन होल्स की, ठीक है। तो wood loses its colour and strength, और जब ये इस तरह से ये मरीन बोरर्स अटैक करते हैं हमारी लकड़ी के ऊपर, तो लकड़ी अपना रंग और स्ट्रेंथ दोनों खो देती है। No timber is complete immune और safe to the marine borers, मतलब कोई सी भी लकड़ी आपकी कंप्लीटली सेफ नहीं है इस पर्टिकुलर मरीन बोरर्स के अटैक से। मतलब ये नहीं कह सकते हम कि ये वाली लकड़ी हमारी उसके ऊपर अटैक नहीं करेंगे ये, ठीक है। और आमतौर पे कहाँ करते हैं, सॉल्टी वाटर की वजह से। तो देखिए पिछले वाले में थोड़े से छोटे पिन साइज के होल कर रखे थे 2 एम एम के, यहाँ पे थोड़े बड़े होल्स हैं और लंबे भी हैं, ये देखिए लंबे होल्स भी हैं, देखा होगा ऐसा भी आप लोगों ने लकड़ी के अंदर। ये देखिए थोड़े लंबे होल्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये, और मतलब टनल्स टाइप आपकी बना रखी है यहाँ पे। और जो होल्स हैं वो भी आपके थोड़े बड़े साइज के होते हैं, यहाँ पे जो होल्स मिलेंगे वो भी बड़े साइज के मिलेंगे। सौरभ, हर लकड़ी के ऊपर पाया जा सकता है ये, ठीक है, वही मैंने लिखा है कि कोई भी लकड़ी आपके पास ऐसी नहीं है जो इससे बची हो, हर एक लकड़ी के ऊपर लगभग ये अटैक कर सकता है। बट आमतौर कहाँ पे मिलता, आम आमतौर पे हमें कहाँ मिलेगा, सॉल्टी वाटर में, समुद्र के आसपास के जो इलाके हैं वहां पे जो लकड़ियां होंगी वहां पे देखने को मिलेगा आपको ये, या फिर कोई सॉल्टी वाटर लेक है वहां पे उसके आसपास, ठीक है भाई। तो इनके द्वारा किए गए जो होल्स हैं या फिर जो टनल्स हैं वो जो लास्ट हमने देखी थी बीटल्स, उनसे थोड़े से बड़े होते हैं और लंबे होते हैं। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास टर्माइट्स, जो कितनी देर से ट्रेंड में था, जो कि सब लोगों ने सुना होगा, दीमक लग जाना, ठीक है। टर्माइट का मतलब ये क्या है हमारे पास, दीमक।
यही है वो दीमक जो हमारी लकड़ी को परेशान करती है, ठीक है। इनको आमतौर पे क्या कहा जाता है? व्हाइट एंट्स, सफेद चींटियां भी कहा जाता है इनको। They live in colonies, colonies में लिव करती हैं ये, ठीक है। कॉलोनीज का मतलब ऐसा नहीं कि भाई कॉलोनी का नाम रख दिया कि हाँ इसमें मारुति विहार में रहते हैं, इसमें रहते हैं, उसमें रहते हैं। कॉलोनीज का मतलब है कि ये बहुत सारे एक साथ इकट्ठे रहते हैं। They are very fast in very fast in eating away the wood, बहुत जल्दी हमारी लकड़ी को खा जाते हैं। From core of the cross section, ठीक है, बिल्कुल कोर, कोर का मतलब बिल्कुल सेंट्रल पार्ट सबसे पहले खाती हैं ये, और फिर आपका क्रॉस सेक्शन जो होगा खोखला हो जाता है। They make tunnels in various directions, अलग अलग दिशा में ये ऐसे टनल्स बना देते हैं, अंदर पूरा सुरंग बना के खाती रहती हैं हमारी लकड़ी को। They do not disturb the outer shell, do not disturb the outer shell और कवरिंग, मतलब बाहर से देखने पे बहुत एकदम हेल्दी लगेगी हमें लकड़ी कि बिल्कुल सही है, ठीक ठाक लकड़ी है, लेकिन अंदर ही अंदर खाती रहती है, ठीक है। Timber looks fine till it fails, fail होने से पहले हमारी लकड़ी एकदम ठीक ठाक लगेगी। हम सभी लोग जनरली सबको टर्माइट ही समझ लेते हैं, नहीं टर्माइट क्यों समझ लेते हैं, ये टर्माइट होता है, दीमक लगना इसको कहते हैं भाई। अब वो आपका आम इंसान की सोच थी, अब आप इंजीनियर हो तो अब आप इंजीनियर हो तो कैटेगराइज करो अब इनको अलग अलग, ठीक है ना, हर चीज दीमक लगना नहीं होती। Some timbers like teak, sal etcetera can resist their attack, जो टीक की लकड़ी होगी, साल की लकड़ी हो गई, या अब ऐसे ऐसे ही कुछ और भी हमारे टिम्बर हैं, ये हमारे दीमक के अटैक को रोक सकते हैं। इनके ऊपर दीमक अटैक नहीं करता। क्यों नहीं करता? Because they have some chemicals in their composition whose smell is not favourable for the termites. क्योंकि इन लकड़ियों के अंदर क्या होती है, इनकी केमिकल कॉम्पोजिशन ऐसी होती है कि इनके अंदर ऐसे केमिकल्स होते हैं जिनकी स्मेल हमारी दीमक को पसंद नहीं होते। इसकी वजह से वो क्या करते हैं, इसके ऊपर अटैक ही नहीं करते, वहां एग्जिस्ट ही नहीं कर पाते, ठीक है। तो टीक की लकड़ी, साल की लकड़ी, इनको इतना मजबूत इसलिए माना जाता है क्योंकि आमतौर पे हम जब लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं तो सबसे जल्दी अटैक क्या करती है, टर्माइट्स, ठीक है। थोड़ा सा इनको नमी मिल जाए, वहीं से ये ट्रैवल करके इनको एनवायरनमेंट मिल जाता है, एकदम थोड़ा गर्माइश मिल जाती है, हवा रहती है और थोड़ी सी मॉइस्चर मिल गई। ये सब फंगस को ग्रो करने के लिए भी चाहिए थी, ऐसे ही टर्माइट्स भी नमी से ये भी अट्रैक्ट होती हैं। तो जैसे ही ये सब मिल जाता है तो हमारी टर्माइट्स जो है अटैक कर देती हैं लकड़ी के ऊपर। और देखिए ये हमारे पास यहाँ पे सफ़ेद चींटियाँ होती है, ये कॉलोनीज में रहती हैं, ऐसी देखने को मिलती हैं, ठीक है। इन्हीं को सफ़ेद चींटियाँ कहा जाता है, वाइट एंट्स। और टर्माइट की वजह से देखो लकड़ी ऐसी रहती है भाई, ये है टर्माइट की वजह से लकड़ी अंदर ही अंदर क्या हो गई, एकदम देखो बिल्कुल गल गई ना, खोखली हो गई, ठीक है। और देखो बाहर से एकदम सही लग रही थी, बाहर से लकड़ी एकदम सही थी, लेकिन अंदर ही अंदर गला दी इसने, खा गया बिल्कुल। बोलते हैं ना अंदर ही अंदर आपको कोई दीमक की तरह खा रहा है, कोई चीज आपको खा रही है तो आप ग्रोथ नहीं हो पाती, तो वो यही चीज इसी की इसी की वजह से बोलते हैं।
क्योंकि बाहर से देखने पे बिल्कुल सही लगता है, लेकिन अंदर ही अंदर खोखला कर देती है हमारी पूरी लकड़ी को। बताओ भाई, क्लियर? टर्माइट क्लियर हुआ? इसलिए आपने कई बार देखा होगा ना, ये जब हम दीमक वीमक लगने के बाद ना तेल वगैरह लगाते हैं, ऑयल वगैरह लगाते हैं, मतलब कुछ, तो वो जब लगाते हैं ना तो उनकी स्मेल बहुत खराब होती है, ठीक है, उनकी स्मेल जो है बहुत ज़्यादा खराब होती है, तो बहुत खराब स्मेल होती है, उसी की वजह से ये दीमक जो है वहाँ से वहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है। समय समय पे आप क्या करते हो, इंजेक्ट करते हो इसके अंदर ऑयल, ठीक है, जो जिसकी स्मेल जो है काफ़ी ख़राब रहती है और हमारे दीमक को वो पसंद नहीं है, तो वहाँ पे रहता नहीं है। फिर नेक्स्ट हमारे पास आ जाएंगे, अब ये सारे वो क्या थे जो डिफेक्ट हमारे पास, ये सारे डिफेक्ट हमने देखे थे इंसेक्ट्स की वजह से, ठीक है भाई, इंसेक्ट्स की वजह से जो डिफेक्ट्स होते हैं। अब हम देख ले देखने वाले हैं नेचुरल फोर्सेस की वजह से। भाई नेचुरल फोर्सेस, नेचर की वजह से जो डिफेक्ट हमारी लकड़ी में पाए जाते हैं वो कौन कौन से होते हैं, ठीक है भाई, ठीक है। बर्ल्स हो गए, callus, chemical stains, coarse grain, deadwood, druxiness, foxiness, knots, ringgalls, shakes, twisted fibre, upsets, water stains, wind cracks. बहुत सारे आ, हमारे डिफेक्ट्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं नेचुरल फोर्सेस की वजह से। एक एक करके पढ़ेंगे इनको, सारे कवर नहीं कर पाएंगे आज। आज हम देखेंगे नोट्स तक पढ़ेंगे, एक मिनट, नोट्स नहीं, हाँ यहाँ शेक्स तक पढ़ेंगे, मतलब रिंडगाल्स तक पढ़ेंगे, ये आगे के कल करेंगे। तो इतने डिफेक्ट्स आज हम कवर करेंगे, कोशिश करेंगे इतने अगर हो जाएंगे तो। वैसे तो खैर इसमें आ, कुछ है नहीं ऐसा खास मतलब समझने वाला, देखोगे और पता चलेगा कि क्या किस वजह से होता है। बर्ल्स की अगर हम बात करें, हाँ दीमक लाइव ट्री में हो सकता है, नहीं आमतौर पे लाइव ट्री में नहीं होता, लाइव ट्री में आमतौर पे नहीं होता भाई सौरभ जी, लाइव ट्री में दीमक नहीं लगता, काटने के बाद जब हम स्टोर करते हैं ना उसको तब लगता है। चलिए पहला डिफेक्ट है नेचर की वजह से, वो है बर्ल्स। बर्ल्स इसको हम किस नाम से जानते हैं, एक्सक्रीसेंस, और they are formed when tree received shock और injury in the young age. आप सब लोग बचपन में तो कभी गिरे होंगे, कभी ना कभी खेलते हुए, शरारत करते हुए, तो किसी ना किसी के चेहरे पे कभी यहाँ पे निशान होगा, किसी के यहाँ निशान होगा, किसी के यहाँ निशान होगा, तो सबके होता है ऐसे जब बचपन में हम लोग खेलते हुए गिर जाते हैं, पर आमतौर पे होता ही है।
इंडिया में तो मैक्सिमम बच्चों के चेहरे पे आपको दिखेगा ही। तो बचपन में आपने शरारतें जो की थी, ठीक है, उसकी वजह से जो आपको चोट मिली है उसका निशान अभी तक आपके शरीर पे है। तो सेम यहाँ पर भी आपके जो ट्रीज हैं वो उन्होंने अपनी यंग एज में, मतलब जब ये छोटे थे तो उस समय कोई शॉक आया होगा या कोई इंजरी आई होगी इसको, उसकी वजह से जो निशान होता है बेसिकली, ठीक है, निशान का मतलब इंजरी या शॉक की वजह से जो डिफेक्ट हमें देखने को मिलेगा उसको बर्ल्स कहते हैं। इसमें कैसे दिखाई देगा ये? Growth hampers and irregular projection appear on the body of timber. उभार नजर आता है हमें हमारे टिम्बर के अंदर, ये देखिए, ठीक है, ये आपके यहाँ पे थोड़ा सा उभार नजर आ रहा है ना, ये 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 हो गया, ये इधर बाहर, मतलब ये टिम्बर का सीधा ये पेड़ का सेक्शन था, ये थोड़ा सा ऐसे बम्प तरह के एकदम ऐसे सूजा हुआ नजर आ रहा है ये, ठीक है ना। तो इस तरह के ये जो आपके पास जो बम्प्स होते हैं, ये इनको बर्ल्स कहा जाता है, बम्प्स इन जनरल बोलते हैं हम। किसी किसी ट्री में मिट्टी टाइप का लगा रहता है लाइव ट्री में, वो क्या होता है? दीमक ही होती है पर वो अंदर नहीं लगती लकड़ी के, बाहर ग्रो कर जाती है वो मॉइस्चर की वजह से, ठीक है। चलिए बर्ल्स समझ में आया भाई? बर्ल्स होते हैं किसी, और ये याद रखने अभी नेचुरल डिफेक्ट्स जो है काफी आते हैं एग्जाम के अंदर भाई, किसी इंजरी या शॉक की वजह से जो एक आ, हमें प्रोजेक्शन जो मिलती है, इरेगुलर प्रोजेक्शन टिम्बर की बॉडी पे, उसको क्या कहा जाता है? बर्ल्स। इसका दूसरा नाम एक्सक्रीसेंस भी होता है, तो एक्सक्रीसेंस से भी आप याद रखना। नेक्स्ट जो डिफेक्ट है आ, उसका नाम है कैलस। कैलस आमतौर पर डिफेक्ट नहीं है ये, आ, जैसे अब इंजरी आ गई हमारे पेड़ को तो उसको इन, आ, उसको ढकने के लिए क्या होता है, एक सॉफ्ट टिश्यू या स्किन जो है वो बन जाती है, विच कवर्स दी वुंड। घाव ढकने के लिए जो सॉफ्ट वुड जो होता है हमारे पास, सॉफ्ट टिश्यू या स्किन, उसको कहा जाता है कैलस। देखिए यहाँ पे आपके पास मान लीजिए आप किसी ने काट दिया था या कुछ इंजरी आई थी इसको, उसकी वजह से हमारी जो शॉक और इंजरी मीन, शॉक और इंजरी का मतलब होता है चोट, शॉक का मतलब झटका, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपके पास मान लीजिए कोई घाव था हमारी ट्री के ऊपर, किसी ने काट दिया या कुछ कर दिया किसी भी कारण से, यहाँ पे क्या हो गया, ट्री हमारा क्या हो गया, घायल हो गया था। अब यहाँ पे घाव को भरने के लिए ये जो आपको वुड नजर आ रही है, ठीक है, ये सॉफ्ट टिश्यू या स्किन आप कह सकते हो, सॉफ्ट आपको नजर आ रही है ना। देखिए यहाँ पे बार्क के, बार्क देखोगे तो एकदम हार्ड है, लेकिन इसके मुकाबले में इसको देखोगे तो ये घाव भरने के लिए सॉफ्ट टिश्यू या स्किन जो है वो डेवलप हो गई है। बिल्कुल इंसानों की तरह लेके चलिए आप पेड़ों को, ठीक है। इन इनफैक्ट इंसान इतने आ, मतलब बेसिकली शानदार नहीं होते जितने पेड़ होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे बिल्कुल इंसानों की तरह काम करते हैं, मैकेनिज्म इनका, इनकी शरीर जो है, इनका बॉडी जो है इंसानों की तरह ही काम करता है बिल्कुल। कभी चोट लग गई तो उसको आ, मतलब बेसिकली जो घाव भरने के लिए एक सॉफ्ट टिश्यू और स्किन डेवलप हो जाती है, उसको क्या कहते हैं हम लोग, कैलस। जैसे हमारे भी चोट लग गई तो उसके ऊपर आपका पपड़ी पपड़ी आ जाती है ना, तो सेम आपका यहाँ पे भी घाव भरने के लिए यहाँ पे भी एक सॉफ्ट स्किन या टिश्यू जो है वो डेवलप हो जाता है, जिसको हम कैलस कहते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास केमिकल स्टेन। केमिकल स्टेन का मतलब, स्टेन का मतलब है दाग या धब्बा, केमिकल मतलब किसी केमिकल की वजह से। अब हमारी लकड़ी के ऊपर अगर मान लीजिए उसका रंग जो है it is discoloured by some chemical action caused by some external agency, बाहर से किसी ने मान लीजिए कोई केमिकल गिरा दिया या कुछ कर दिया, उसकी वजह से लकड़ी का रंग जो है वो खराब हो गया, तो उसको क्या कहते हैं, केमिकल स्टेन। ठीक है, किसी एक्सटर्नल एजेंसी की वजह से रंग खराब हो जाना लकड़ी का। देखिए यहाँ पे मान लीजिए हमने कॉफी गिरा दी इसके ऊपर तो लकड़ी का रंग खराब हो गया, और ये टी कॉफी ये हमने गिरा के देखी हुई एग्जाम्पल के तौर पे इसके ऊपर बनी हुई है। या इसके अलावा टी कॉफी का मतलब कोई कोई दूसरा आपने दूसरा यहाँ पे कोई केमिकल आपने गिरा दिया, उस केमिकल की वजह से आपने यहाँ पे क्या कर दिया, लकड़ी का रंग जो है वो खराब कर दिया। तो केमिकल की वजह से आने वाला stain is called as chemical stain, ठीक है ना। स्टेन मतलब धब्बा, केमिकल की वजह से जो धब्बा बनता है उसको केमिकल स्टेन कहा जाता है। एक्सटर्नल एजेंसी की वजह से होता है ये, इंटरनल किसी डिफेक्ट की वजह से नहीं हो रहा, बाहरी किसी तत्व की वजह से हो रहा है, केमिकल की वजह से। नेक्स्ट है हमारे पास कोर्स ग्रेन। कोर्स का मतलब होता है थोड़ा दरदरा, ठीक है ना। कोर्स जैसे fine grain, coarse grain soil भी बोलते हैं ना हम लोग, तो बारीक को बोलते हैं फाइन, और थोड़ा सा जो मोटा होता है उसको बोलते हैं कोर्स। तो कोर्स ग्रेन, और ग्रेन का मतलब होता है रेशा, ठीक है। ग्रेन का मतलब क्या होता है, रेशा। रेशा जो आ, हमारे लकड़ी के अंदर जो मिलता है हमें, तो इसके अंदर क्या थोड़ा मोटे रेशे की लकड़ी होती है ये। कोर्स ग्रेन का मतलब मोटा रेशा। और देखने को क्यों मिलता है, फिर ट्री ग्रोज रैपिडली, अगर हमारा ट्री मान लीजिए कोई ट्री है बहुत जल्दी जल्दी ग्रो कर रहा है, तो annual rings are widened. Annual rings जो होते हैं बहुत चौड़ी चौड़ी हो जाती हैं, वो थोड़ी वाइड हो जाती हैं, जिसकी वजह से उसको क्या कहते हैं, उसका जो स्ट्रक्चर है वो कैसा बनता है, मोटे रेशे की लकड़ी हमें मिलती है उसकी वजह से। और आमतौर पे इसमें क्या होती है, कम स्ट्रेंथ होती है। देखिए ये आपको नजर आ रही है यहाँ पे, इसका रेशा बहुत मोटा है यहाँ पे, ठीक है ना। तो इसकी जो एनुअल रिंग्स है ये बहुत दूर दूर है एक दूसरे से, डिस्टेंस है ना इनके अंदर, और इसके अंदर स्ट्रेंथ भी कम मिलेगी और देखने में भी अच्छी नहीं लगती। आपको मैं बताऊं, ऐसी लकड़ी हम लोग देखने में मतलब लगाने के लिए भी प्रेफर नहीं करते, जिसका बिल्कुल बारीक रेशा होता है ना, बिल्कुल फाइन, ठीक है, बारीक होती है एकदम, आप उसको प्रेफर करते हो ज्यादातर, बजाय कि जिसका कोर्स ग्रेन स्ट्रक्चर हो।
और कोर्स ग्रेन होता क्यों है? क्योंकि हमारा पेड़ बहुत जल्दी जल्दी ग्रो कर गया, कॉम्प्लेन पी लिया था उसने तो जल्दी ग्रो कर गया, और एनुअल रिंग्स जो है उसकी वाइड हो जाती हैं, थोड़ी दूर दूर हो जाती हैं, चौड़ी चौड़ी हो जाएंगी, तो उसकी वजह से इसका जो ग्रेन है वो कोर्स ग्रेन डेवलप हो जाएगा, मोटे रेशे की लकड़ी हमें मिलती है, स्ट्रेंथ कम हो जाती है। अच्छा तो लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा सौरभ जी, ये जब आप घर पे यूज करोगे तो तब नहीं लगता, इसकी बजाय आप जब पतले रेशे की लकड़ी इस्तेमाल करोगे तो वो ज़्यादा आपको बेटर लुक देती है, इससे एस्थेटिक अपीयरेंस जो इससे काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है, इसके मुकाबले में जब दूसरी लकड़ी को आप देखोगे तो। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है डेडवुड, ठीक है भाई। तो डेडवुड, डेडवुड का मतलब क्या है? ऐसी मरी हुई लकड़ी, सीधा साधा बिल्कुल इसका अनुवाद है मरी हुई लकड़ी। मिलती कैसे है हमें? Basically timber obtained from dead standing trees. आपके सूखे हुए जो ट्रीज हैं, डेड स्टैंडिंग ट्रीज का मतलब क्या है? सूखे हुए खड़े हुए जो ट्रीज हैं उनसे जो लकड़ी हम लेते हैं, they it is called as dead wood. ऐसे पेड़ जो सूख गए, खड़े खड़े मतलब लगे हुए हैं और सूखे हुए हैं, और उसको काट के लकड़ी को फिर हम कन्वर्ट करके टिम्बर ले रहे हैं, तो वहां से जो लकड़ी मिलती है उसको क्या कहते हैं? Dead wood. They are indicated by light weight, बिल्कुल हल्की होती है और रेडिश कलर की होती है आमतौर पे, ठीक है ना। और ये देखिए आप, ऐसी आपको दिखने को देखने को मिल जाएगी। ऐसी जो लकड़ी होती है आमतौर पे ये क्या होती है, आपका पेड़ जो है एकदम सूखा हुआ डेड हो गया था और उसको आपने काट के लकड़ी को इस्तेमाल कर लिया, ठीक है। हम्म, बताइए भाई, क्लियर हुआ? डेड वुड क्या होता है? बिल्कुल सीधे सीधे से नाम है और सीधे सीधे से इनके पहचान है। नेक्स्ट डिफेक्ट है हमारे पास ड्रग्सीनेस, ठीक है। ये आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, पूछ लेता है आपसे कि ड्रग्सीनेस क्या होता है डिफेक्ट। कई बार तो नाम ही पूछ लेता है कि drugginess is related to which of the following, timber से रिलेटेड है, मेटल से रिलेटेड है, किससे रिलेटेड है। तो ड्रग्सीनेस हमारा टिम्बर से रिलेटेड होता है और डिफेक्ट होता है नेचुरल फोर्सेज की वजह से। होता कैसे है? Indicated by white decayed spots which are concealed by healthy wood, probably formed for the excess of fungi, ठीक है। आमतौर पे ये क्या होते हैं? व्हाइट डिकेड स्पॉट स्पॉट्स होते हैं, मतलब सफेद रंग के धब्बे आपको यहाँ पे नजर आएंगे लकड़ी के ऊपर, और कंसील्ड बाय हेल्दी वुड, ठीक है। और यहाँ पे मतलब आसपास क्या रहती है इसके, इसको ढकने के लिए हेल्दी वुड रहती है, ठीक है। कंसील कर दिया, इसको भर दिया जाता है ढकने के लिए, इसके पास हेल्दी वुड रहती है और ये सफेद रंग के धब्बे आपको नजर आते हैं।
ठीक है भाई, ये सफेद सफेद रंग के जो आपको धब्बे नजर आ रहे हैं ये आपके क्या हैं, ड्रग्जीनेस कहा जाता है इनको। और आमतौर पे फंगस के एक्सेस के लिए, फंगस के एक्सेस का मतलब फंगस की एंट्री के लिए आपके ये बनते हैं। हाँ जी, ट्री है ये, बिल्कुल पेड़ का ये एक छोटा सा हिस्सा हमने काट के यहाँ पे फोटो वो लगा दिए भाई। ठीक है, ये पेड़ का हिस्सा था, ये इतना हिस्सा नजर आ रहा है आपको। ठीक है, ये ऊपर ऐसे पेड़ होगा, इतना हिस्सा काट के आपको तना दिखाया जा रहा है। ठीक है, तो ड्रग्जीनेस, सफेद रंग के डिकेड स्पॉट्स आपके लकड़ी के ऊपर आ जाना। फिर नेक्स्ट है हमारे पास फॉक्सीनेस। फॉक्सीनेस क्या होता है? इंडिकेटेड बाय रेड और yellow tinge in the wood. Red या फिर येलो कलर का टिंज, मतलब इस तरह की एक थोड़ा सा आपको शेड जो है वो नजर आने लग जाती है आपके पेड़ के अंदर। कब दिखती है? Caused either due to poor ventilation, या तो वेंटिलेशन की कमी की वजह से, या ड्यूरिंग स्टोरेज, स्टोरेज के समय वेंटिलेशन अच्छी नहीं थी, या फिर और by starting of decay due to over maturity, या फिर लकड़ी का गलना, खराब होना, इसके ज्यादा परिपक्व होने की वजह से, ओवर मैच्योरिटी होने की वजह से आ, इसका रंग जो है वो कैसा होने लग जाता है, येलोइश या फिर रेडिश कलर की टिंज जो हमें नजर आने लग जाती है। ठीक है भाई, येलो या फिर रेड कलर, रेडिश कलर हमें नजर आने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारा पेड़ जो है वो ज्यादा मैच्योर हो चुका है और हमने उसको काटा नहीं। ठीक है, काटा नहीं का मतलब या फिर हमने काट के उसको रखा भी है और उस टाइम पर भी उसको ओवर मैच्योरिटी को दिखाने का जो शो करने का या उसको समझने का तरीका है वो क्या है, हमारी लकड़ी रेड या फिर येलोइश कलर की हो जाएगी, और या फिर स्टोरेज के टाइम पे हमने वेंटिलेशन अच्छे से नहीं दी। देखिए आप इसको, इस तरह की लकड़ी जब आपको दिखती है तो इसका मतलब ये समझ जाना कि या तो ये ओवर मैच्योर है या फिर कैसी है, पुअरली वेंटिलेटेड। जिस समय इसको स्टोर किया गया था उस समय वेंटिलेशन अच्छी नहीं रखी गई तो जल्दी गल गई। ठीक है, गुड मॉर्निंग मनीषा। टेलीग्राम पर ऐड नहीं हो रहा है, क्या नहीं ऐड हो रहा है टेलीग्राम पे भाई? आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां पे जाके टेलीग्राम का लिंक जो है दिया हुआ है, आप वहां पे जाके ज्वाइन कर सकते हो। या फिर आप A&M civil, ठीक है, A&M civil और A&M civil 1, ये दो हमारे यहाँ पे ग्रुप्स हैं, उनको आप सर्च कर सकते हो। ऊपर आप देख देख लीजिए, दिया भी हुआ है ऊपर, आप पढ़ सकते हो, वीडियो के ऊपर भी दिख रहा होगा आपको लिखा हुआ, तो आप लिख के सर्च करके भी आप वहाँ पे ढूंढ सकते हो, अदरवाइज लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट हमारे पास जो डिफेक्ट है वो है नोट्स। नोट्स मतलब गांठ, ठीक है, गांठ बन जाना बेसिकली हमारे पेड़ के अंदर। तो गांठें कब बनती हैं?
Bases of the branches और limbs which are broken और cut off from the tree. <clears throat> ये हमारी ऐसी ब्रांचेस जो कि हमारी ट्री से टूट के गिर गई, उनके बेस होते हैं, ठीक है। मतलब मान लीजिए हमारे पेड़ के अंदर, ये हमारा पेड़ था, यहाँ पे हमारे पास ये ब्रांच थी, अब ये क्या हो गया, यहाँ से टूट गई, लेकिन इसका बेस यहाँ पे रह गया, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसका बेस जो था वो रह गया जहाँ से ये निकली थी ब्रांच। तो यहाँ पे ये क्या होता है, इसको नरिशमेंट मिलती रहती है, पालन पोषण होता रहता है इसको, पानी वानी मिलता रहता है रूट से, और यहाँ पे क्या करती है, ग्रो करती रहती है। ग्रो का मतलब ये बहुत डार्क कलर की हो जाती है जैसे जैसे समय बीतता रहता है, और गांठ के रूप में डेवलप हो जाती है, ठीक है, नोट्स की फॉर्म में डेवलप हो जाती है। The portion from which the branch is removed receives nourishment from stem for long time, लंबे समय तक ये नरिशमेंट लेती है, and forms into dark hard ring called as knots, ठीक है। डार्क कलर की बेसिकली uh, यहाँ पे <clears throat> हार्ड रिंग्स में डेवलप हो जाते हैं, जिसको हम लोग नोट्स कहते हैं। और knots are classified on their size and form. Knots को हम लोग उनके साइज और फॉर्म के हिसाब से क्लासीफाई करते हैं। देखिए, देखने में आपको नोट्स जो है ऐसी नजर आएंगी, देखा भी होगा सब लोगों ने। लकड़ी के अंदर इस तरीके की गांठ जो बन जाती है, ठीक है। ये रेशा खराब कर दिया ना इसने, देखिए यहाँ पे फाइबर जो सही जा रहे थे, यहाँ पे इसने बिल्कुल सारा फाइबर का स्ट्रक्चर जो खराब कर दिया, यहाँ पे इसने बिल्कुल यूनिफॉर्मिटी खराब कर दी हमारी लकड़ी की। इनको नोट्स कहा जाता है, और इनके साइज और फॉर्म के हिसाब से अलग अलग तरह से क्लासीफाई भी की जाती हैं। देखिए भाई, ये हमारे पास नोट्स के टाइप हो गए अलग अलग तरह के, और based on the size, size के बेसिस पे अगर हम बात करें तो pin knot, small knot, medium और लार्ज नोट, अलग अलग तरह की नोट्स होती हैं। और इनके साइज क्या क्या रहते हैं। जो पिन नोट है, पिन का मतलब बहुत बारीक है तो छोटी है, तो इसलिए पिन नोट का है। डायमीटर लगभग साढ़े छः एम एम तक रहता है इनका। स्मॉल नोट का साढ़े छः से बीस एम एम तक डायमीटर रहता है। मीडियम नोट हमारी बीस से चालीस एम एम, लार्ज नोट होती है चालीस एम एम से, जिसका बड़ा डायमीटर रहता है, ठीक है ना, चालीस एम एम से बड़े डायमीटर वाली लार्ज नोट। तो ये इनके साइज के हिसाब से क्लासीफाई किया गया है। इनके फॉर्म के हिसाब से भी अगर मैं हम देखें यहाँ पे, तो फॉर्म के हिसाब से क्या क्या क्लासीफाई किया गया यहाँ पे, dead knot, dead knot, decayed knot, live knot, loose knot, round knot और टाइट नोट। ये इनकी फॉर्म के हिसाब से, मतलब कैसा, कैसी नोट हमें वहां पे दिखाई दे रही है, गांठ जो हमें मिल रही है वो कैसी है। डेड नोट की अगर बात करें तो these the fibre of knots are not properly interconnected with those of surrounding wood, hence it can be easily separated out from the body of wood. It is not safe to use wood with such knots for engineering purposes. ये ढीली ढाली सी नोट रहती है, इनको हम आराम से निकाल भी सकते हैं, आसपास की लकड़ी के साथ ये अच्छे से कनेक्टेड नहीं रहती, ठीक है। और इनको जिस लकड़ी के अंदर ये डेड नोट होती है उसको, उस लकड़ी को इंजीनियरिंग पर्पज से निकालना, यूज़ करना बेसिकली हमारे लिए सेफ नहीं है, तो इसलिए ये यूजफुल नहीं है, हमारे लिए काम की नहीं होती। डिकेड नोट होती है, it is also known as unsound knot and it is formed by the action of fungi और wood, fungi on the wood. Fungus का अटैक हो जाती है तो जो नोट है वो भी क्या हो जाती है, गल जाती है, तो इनको अनसाउंड वुड भी कहा जाता है या फिर डीकेड नोट कहा जाता है। गली हुई आपकी जो गांठ होगी फंगस के अटैक से वो बनती है। और नेक्स्ट है हमारे पास लाइव नोट। लाइव नोट के it is known as sound knot, मतलब ये आपकी हेल्दी होती है नोट जो है, हेल्दी नोट होती है। कैसे? It is free from decay and cracks, कोई गलना वलना नहीं हुआ इसका, ना ही कोई इसके अंदर क्रैक्स होते। और it is thoroughly fixed in the wood and hence it can not be separated out from the body of the wood. और एकदम मजबूती से हमारी लकड़ी के अंदर चिपकी हुई होती है, फिक्स रहती है, इसको हम निकाल नहीं सकते वुड की बॉडी से। Presence of such knots makes the wood difficult to plane, ठीक है, मतलब इसको प्लेन करना, लकड़ी को बिल्कुल प्लेन करना मुश्किल बना देता है इस तरह की गांठें। However wood containing such knots can be used for engineering purposes, ठीक है ना, लकड़ी के अंदर बीच में अगर इस तरह की गांठें आ जाती हैं तो हम इनको यूज कर सकते हैं, लेकिन इनको प्लेन करना, स्मूथ करना, इसमें थोड़ी सी परेशानी आती है क्योंकि इस तरह की गांठें अच्छे से आराम से प्लेन नहीं करने देती लकड़ी को। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे loose knot, it indicates preliminary stage of dead knot. The fibres of knot are not firmly held in surrounding wood. Dead knot मतलब नोट को, नोट के डेड होने से पहले की स्टेज है ये लूज नोट, मतलब जरा धीरे धीरे से लूज होने लग जाएगी नोट हमारी, और प्रिलिमिनरी स्टेज है डेड नोट की। फाइबर्स जो हैं आपके नोट के वो अच्छे से फर्मली हेल्ड नहीं किए जाते लकड़ी के द्वारा, आसपास की लकड़ी जो है उसकी पकड़ जो है कमजोर होने लगती है इस नोट के ऊपर, तो ढीली होने लग जाती है ये नोट। नेक्स्ट हमारे पास round knot. Cross section of this type of knot is either round और oval. It is obtained by cutting the knot at right angles to its long axis. Shape के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो राउंड या फिर ओवल शेप, अंडाकार या फिर गोलाकार जो शेप होती है उसको कहते हैं राउंड नोट। ये आमतौर पे cutting the knot at right angle to its long axis, long axis के राइट एंगल पे काटने पे आपको आमतौर पे ऐसा मिलता है, ठीक है ना। <clears throat> और टाइट नोट क्या होती है? It indicates preliminary stage of light live knot. The fibres of knot are firmly held in the surrounding wood. Live knot की प्रिलिमिनरी स्टेज, उससे पहले वाली स्टेज जो होती है जिससे वो बिल्कुल फर्मली एकदम टाइटली हमारी लकड़ी के द्वारा हेल्ड की जाती है, होल्ड की जाती है बेसिकली, ठीक है ना। आसपास की लकड़ी इस नोट को, इस तरह की गांठ को क्या कर रही है, एकदम मजबूती से पकड़ बना रही है इसके ऊपर, और ये नोट हमारी लाइव नोट बनने के कगार पे है, तो इसको टाइट नोट कहा जाता है।
ठीक है भाई, तो ये नोट्स के प्रकार थे जो हमारे पास हमें पता होने चाहिए थे। लास्ट है आज का डिफेक्ट जो आज पढ़ने वाले वो है रिंड गल्स। ठीक है, रिंड गल्स क्या होते हैं बेसिकली, रिंड मीन्स बार्क। ठीक है, बार्क का मतलब होता है छाल, लकड़ी की छाल जो होती है ना, मतलब आउटर कवरिंग जो होती है। तो रिंड का मतलब होता है बार्क और गल का मतलब होता है एबनॉर्मल ग्रोथ। तो आपकी जो लकड़ी की जो बार्क है उसकी एबनॉर्मल ग्रोथ को ही हम क्या कहते हैं, रिंड गल या रिंड गल। पेकुलियर कर्व्ड स्वेलिंग्स, ठीक है, peculiar curved swellings found on the body of tree are called as rind galls. थोड़ी सी कर्व्ड स्वेलिंग्स, थोड़ा उभार जो लग, होता है हमारी लकड़ी के ऊपर, उसको रिंड गल्स कहा जाता है। Develop where branches are improperly cut off और रिमूव्ड, आमतौर पे वहां पे होते हैं जहां पे हमारी जो ब्रांचेस है वो हमने अच्छे से काटी नहीं हो। ठीक है, ये देखिए, ये इस तरीके का आपने देखा होगा पेक्यूलियर कर्व्ड आपके पास यहाँ पे जो उभार रहता है, ये यहाँ से हमारी लकड़ी वकड़ी की हमने क्या किया होगा, ब्रांचेस जो है वो काटी होंगी, और इस तरीके के आपके पास जो उभार होते हैं इनको क्या कहा, कहा जाता है, रिंड गल्स। ठीक है भाई, बताइए जल्दी से, क्लियर हुआ? आज इतना ही है, क्लास के लिए लेट नहीं होंगे, नहीं लेट नहीं होंगे नीतू जी। बताओ भाई जल्दी से, रिंड गर्ल्स क्या होता है, क्लियर हुआ? इतने डिफेक्ट्स क्लियर हुए, बाकी के करेंगे कल। इनके अंदर बताओ भाई आ, कोई सा भी अगर डाउट है आज जो हमने पढ़ा, जल्दी से बताइए, किसी में भी डाउट है तो बताओ। सबसे ज़्यादा समय लगा है ये वाली पीपीटी बनाने में, क्योंकि हर एक चीज़ की फ़ोटो ढूंढना बहुत मुश्किल था, बहुत समय बर्बाद हुआ मेरा इसमें, बट स्टिल वर्थ इट था। चलिए फिर आज के लिए काफ़ी है इतना। थैंक यू सो मच, पढ़ते रहो, बढ़ते रहो।